सो हेलो गाइस, तो आज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ एक ब्रांड न्यू survival series. तो सबसे पहले तो तुम सब लोगों को पता है अपना स्टार्ट कैसा हुआ था। तो फिलहाल इस आईपैड में तो the towers are the key, the trees holds the true ऐसा कुछ लिखा था। तो आगे बढ़कर देखते हैं आगे क्या होगा। तो सबसे पहले तो थोड़े से आगे चलते हैं और यहाँ पर जो फास्ट ट्रैवल का टावर है ना, इसको अनलॉक कर देते हैं। तो मेरे हिसाब से आप सब लोग ये सोच रहे होंगे भाई आपका जो 2000 का दिनों का जो survival series है वो कहाँ पे चला गया, आप ये नया वाला सीरीज क्यों स्टार्ट कर रहे हैं। तो उसका तो बहुत ज़्यादा बड़ा पंगा हो चुका है। वो ये है कि मैंने गलती से कुछ तो कर दिया, उसकी वजह से मेरा वर्ल्ड अभी दिखाई नहीं दे रहा। मतलब मैंने 2000 दिनों तक जो भी खेला था वो सब कुछ खत्म हो चुका था, वो वर्ल्ड ही पूरा गायब हो चुका है। तो मैंने जल्दी से उन palworld लोगों से कांटेक्ट किया, तो उन लोगों ने बोला कि कोई चिंता करने की बात नहीं है, हम आपका वर्ल्ड वापस दे देंगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा वक्त लगेगा, ऐसा कुछ कहा था। अरे भाई साहब, आते स्टार्टिंग में हमें 33 लेवल्स का हाथी मिल चुका है। फिलहाल थोड़ा सा यहाँ पर वुड कलेक्ट करते हैं। तो जब तक मेरा वर्ल्ड वापस मेरे पास नहीं आता तो तब तक मैंने सोचा कि एक ब्रांड न्यू survival series ही स्टार्ट कर देते हैं। फिलहाल मैं इसके साथ बात कर लेता हूँ। I think ये थोड़ा सा वुड मेरे को दे देगा। ओके, इसने तो मेरे को कुछ वुड भी दे दिया। तो आप लोग कमेंट कर कर बताना, वैसे भी आपके काफी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे भाई palworld का वीडियो कहाँ पर है। तो ठीक है, अभी तो मैंने एक नया survival series स्टार्ट कर दिया। तो फिलहाल यहाँ पर जो भी गिरा हुआ सामान है ना, इसको मैं उठा रहा हूँ। सबसे पहले तो ये एक परमेटिव वर्क बेंच बना देते हैं। चलो बढ़िया, इसको तो मैंने बना दिया। मैं एक पिकेक्स बना लेता हूँ। ओके, तो फिलहाल एक्स को बनाने के लिए मेरे को कुछ स्टोन्स की जरूरत है। खैर कोई बात नहीं है, मैंने पिकेक्स ही बनाया, तो यहाँ पर कुछ स्टोन्स ही कलेक्ट कर लेता हूँ। फिलहाल मेरे हिसाब से इतने स्टोन्स काफी है, तो मैंने स्टोन एक्स भी बना लिया। ओके चलो, और साथ में मेरे लेवल्स भी इंक्रीज हो चुका है। अभी क्या करना है, सबसे पहले I think starting में हमें हेल्थ का भी जरूरत होगा और साथ में वेट का भी जरूरत होगा। तो मैंने एक पॉइंट हेल्थ का और एक पॉइंट वेट का इंक्रीज कर लिया। फिर मेरे हिसाब से यहाँ पर टेक्नोलॉजी पॉइंट्स में ये सारी चीजों को भी मेरे को अनलॉक करना पड़ेगा, तो इनको भी मैं अनलॉक कर देता हूँ। तो सारी चीजों को तो मैंने अनलॉक कर दिया। यहाँ पर एक ओल्ड बो भी है, ये भी मेरे काम आ जाएगा, इसे भी मैं अनलॉक कर देता हूँ। बेड तो चाहिए ही है, क्लोथ्स भी मैं अनलॉक कर देता हूँ और साथ में मैंने इसको भी अनलॉक कर दिया। तो गाइस फिलहाल अभी क्या है ना, रात होने वाली है, तो मेरे को जल्दी से क्या है ना थोड़े बहुत वूल भी जमा करना है और कुछ पल्स को भी कैप्चर करना है। फिलहाल यहाँ पर ये कटिवा तो घूम ही रहा है और ये दो लेवल का ही है। एक काम करता हूँ, इसको कैप्चर, अरे लगता है दोनों को मैंने मार दिया भाई यार, लेकिन मेरे पास पल्स स्पीयर तो एक ही है ना। अरे यार तीनों से पंगा एक ही बार में हो चुका है। ओके, ये शेप I think मैं कैप्चर कर सकता हूँ। इसको और थोड़ा सा लो करते हैं, I think इतना लो काफी है, ये आराम से आ जाएगा। ओके चलो, ये तो मेरे पास आ चुका है। अभी इन शीप्स तो मेरे पीछे नहीं छोड़ने वाले। सबसे पहले ना इसको तोड़ो और यहाँ से भाग जाओ। <laughs> मेरे हिसाब से यही सही होगा, क्योंकि अभी मेरे पास क्या ना पल्स स्पीयर्स भी नहीं है, तो उनको मैं कैप्चर भी नहीं कर सकता हूँ ना। मेरे को तो सबसे पहले पल्स स्पीयर्स बनाने पड़ेंगे, उसके लिए तो मेरे को पर्लियम फ्रेगमेंट्स चाहिए होगा। ये वाले सीरीज में ना हम बहुत कुछ करेंगे, पिछले जो सीरीज में मैंने नहीं किया तब। अरे यार ये कटिवा मेरे पीछे ही पड़ गया, आ, बहुत मार रहा है, मैं नीचे चला जाता हूँ।
ओ, बहुत ज़्यादा डैमेज पड़ गया यार। मेरे को लगा पानी होगा तो डैमेज नहीं होगा। अरे यार ये कटिवा मेरे पीछे ही पड़ गया। अरे ये लंबा लाग गया। तुम लोग रुको, एक बार मैं पर्लियम फ्रेगमेंट्स यहाँ पर से इकट्ठा करूंगा ना, फिर तुमको कैप्चर भी करूंगा। वो देखो उसको पता है भाई कहाँ से आना है, वो देखो वहां से आ रहा है मेरे को मारने के लिए। यार ये भी आ गया। अभी तो सिर्फ कटिवा ही बच गया इसका मतलब। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, वापस यहाँ पर परमिटिव वर्कबेंच बना देता हूँ। चलो अभी देखते हैं कितना पल्स स्पीयर्स, चार पल्स स्पीयर्स बना सकता हूँ। और वैसे भी मेरे पास कटिवा है तो इसको मैं छोड़ देता हूँ, ये बना देगा। अरे मारने के लिए नहीं जाना है, इसका खुद का हेल्थ कम है लेकिन ये खुद जा रहा मारने के लिए उसको। सबसे पहले तो ये पल्स स्पीयर्स बनाते हैं। तो कुछ पल्स स्पीयर्स तो मैंने बना लिया, ये वुडन क्लब भी बना दूंगा तो ज़्यादा बढ़िया होगा। और वैसे भी ये वो बना दूंगा तो और भी बेहतर है। कुछ वुड और फाइबर चाहिए। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर वैसे भी कुछ पेड़ है, इनको कट कर लेता हूँ। तो अभी तो मैंने काफ़ी सारे पेड़ को कट कर लिया। I think अभी मेरे हिसाब से मैं बना सकता हूँ। हाँ चलो एक ओल्ड वो बना लेते हैं। मैं एक काम करता हूँ, इस कटिवा को भी छोड़ देता हूँ, ये भी मेरा मदद करेगा। ओके चलो ये तो बन चुका है। तो सबसे पहले क्या ना, मेरे को बेड वगैरह बनाना पड़ेगा। मतलब रात होने से तुम लोग को पता है ठंडी लग जाएगा, तो इसीलिए मेरे को सोने के लिए वूल चाहिए होगा। और वूल तो मेरे को सीप से मिल जाती है। फिलहाल मैंने तो वो तो बना दिया, लेकिन एरोस मेरे को बनाना चाहिए। और एरोस बनाने के लिए मेरे पास स्टोन्स नहीं है। फिलहाल यहाँ पर ये कुछ स्टोन्स है, इसे ही मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी तो मैंने काफी सारे स्टोन्स को कलेक्ट कर लिया। अभी देखते हैं, वैसे तो मैं बहुत सारे एरोस बना सकता हूँ। फिलहाल इतने I think काफी होगा, थर्टी नाइन एरोस मेरे हिसाब से ये बहुत बढ़िया है, इसे बना देते हैं। ओके चलो बढ़िया, काफी सारे मैंने एरोस को तो बना लिया। वैसे मेरे को एक हैंड टॉर्च भी बना लेना चाहिए, ये भी मैं बना लेता हूँ। चलो काफी अच्छा हुआ, मेरा लेवल्स पे इंक्रीज हो चुका है। तो इस आउटफिट को भी अनलॉक कर देते हैं और साथ में शील्ड को भी। फिलहाल आउटफिट भी मैं बना लूंगा तो काफी बढ़िया होगा। इसके लिए क्लोथ्स चाहिए और शील्ड बनाने के लिए तो और भी बहुत सारे चीजें चाहिए। फिलहाल मैं और भी कुछ पल्स पेयर्स बना सकता हूँ तो बना देते हैं। जितना पल्स पेयर्स होंगे उतना अच्छा है, क्योंकि मैं उतने सारे पल्स को कैप्चर कर पाऊंगा। वैसे आप नीचे कमेंट कर कर मेरे को बताना क्या आप ये न्यू सीरीज भी देखना चाहते हैं कि नहीं। अगर आप देखना चाहते हो तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं डेली वीडियोस अपलोड करूँ, मतलब ये न्यू सीरीज का। ये ऐसा नहीं आएगा कि मतलब 100 डेज वीडियोस कर कर नहीं आने वाला है, क्योंकि 100 डेज बनाने में टाइम लगता है ना। तो मैं सोच रहा हूँ ये एपिसोड्स में आएगा। तो वैसे आप कमेंट कर कर बता देना कैसे चाहते हैं। वैसे यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ अपने स्टार्ट पॉइंट्स, अपना वेट को इंक्रीज कर लेता हूँ। स्टार्टिंग्स में हमें वेट इंक्रीज करने पड़ सकती है। और ये लंबाल को भी कैप्चर कर लेते हैं। मैं अपने कटिवे को छोड़ दूंगा, I think ये आराम से इसे कैप्चर कर देगा। ओके आधी हेल्थ तो मैंने खुद ही निकाल दिया। ओ मार देगा तो मार देगा, इतना काफी है मेरे हिसाब से कैप्चर हो जाएगा। वैसे भी लेवल वन का है तो आराम से हो जाना चाहिए। हाँ चलो बढ़िया, ये लंबाल भी कैप्चर हो चुका है और मेरे को कुछ वूल्स भी मिल चुके हैं। यहाँ पर ये पर्लियम फ्रेगमेंट्स है, हमें ये पर्लियम फ्रेगमेंट्स काफी जरूरत होगा, इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। चलो बढ़िया, इसे तो मैंने कलेक्ट कर लिया। वैसे मैं फिलहाल ये सोच रहा हूँ जब तक मेरा वर्ल्ड मेरे पास नहीं आ जाता ना तब तक मैं इसे कंटिन्यू करने वाला हूँ। यहाँ पर तो कुछ और कटिवा है, दो दो कटिवा है। चलो इनको भी कैप्चर कर लेते हैं। इनको कैप्चर करने से क्या है ना, हमारा वेट इंक्रीज हो जाएगा। फिर इसे क्या पकड़ो, यहाँ तो बहुत सारे कटिवा है, लेकिन मेरे हिसाब से आराम से हम कैप्चर कर लेंगे। ये मार देगा उसे।
आ, मैंने ही मार दिया था। यार मेरे को ना शीप्स को मारना पड़ेगा, उनको मारकर क्या है ना मैं आउटफिट बना सकता हूँ। चलो इनको मारते हैं, कटीवा को छोड़ देते हैं, ये मार देगा। अच्छा वो मैंने काफ़ी सारे एरोस बना दिया। ओ मारना मत, इनको कैप्चर करना है। मेरे हिसाब से इतना काफ़ी होगा। ये मेरे पीछे पड़ गया ये तो। I think ये आराम से कैप्चर हो जाएगा। चलो एक तो हो चुका है, इतने की ज़रूरत नहीं है वैसे, लेकिन क्या नहीं इससे हमें एक ही वूल मिला है तो मेरे को और भी वूल्स चाहिए होगा। चलो इसे भी कैप्चर कर लेता अभी। ओके बहुत बढ़िया, मैंने तो तीन को कैप्चर कर लिया। I think मेरा ये फुल हो गया होगा अभी तो। इसे क्या ना मार देते। चलो कटीवा मार दे इसे। यार वैसे ना कटीवा भी बहुत भयानक अटैक करती है, देखो मतलब इसका उतना डैमेज नहीं होती है, लेकिन काफी अच्छी तरीके से अटैक कर देता है। अगर पूरी तरीके से लग गया तो एक ही बार में मर भी जाते हो। यार ये तो मर गया। ओ भाई यार यहाँ पर इतने सारे कटीवा क्यों हैं? इसे मारे क्या? चलो इसे मार देते, लेकिन इतने सारे कटीवा है तो दिक्कत हो सकती है। वैसे वो दो ही लेवल का है। अरे देखो इसका दोस्त I think वो भी मेरे पीछे पड़ गया। एक तो मर गया, चलो एक और, मेरे पीछे मत लग, तू मरेगा। हाँ एक गया, बस एक और बचा है। चलो इसे कैप्चर कर लेते हैं। अरे भाई तुम लोग कितने हो? आजा आजा, I think ये आ जाएगा शायद। ये मेरे पीछे मत पड़, मेरे पीछे मत पड़, मर जा, मर गया। चलो इसी के साथ मेरे लेवल्स भी फाइव हो चुके हैं। इसका मतलब मैं आउटफिट तो बना सकता हूँ। यार मेरे को ना कुछ शीप्स दिख गए, लेकिन वो दस लेवल के हैं। मेरे को नहीं लगता मैं उन्हें कैप्चर कर सकता हूँ। मेरे को कम से कम सेवन एट लेवल्स तो होने पड़ेंगे उनको कैप्चर करने के लिए। और ऊपर से दो है ना, एक होता तो अच्छा होता। वैसे इनको रात में कैप्चर कर सकते हैं। ओके चलो अपना एलिफेंट आ गया, इससे पंगा ले क्या? <laughs> वैसे इससे पंगा लेना बेवकूफ़ी होगी, एक ही बार में मार देगा। यार मेरे को ना देखना है कि क्या हम स्टार्टिंग में इसे मार सकते हैं, मतलब ऐसी हालत में भी अगर इसको मार दिया तो वो तो palworld को प्रो ही हो जाएगा। मतलब बिना कुछ चीटिंग वीटिंग किए, मतलब कोई भी सेटिंग्स में कोई चेंजेस ना किए, ऐसा अगर इसको मार दिया तो बहुत बढ़िया बात होगी। वैसे ऐसा पॉसिबल तो है नहीं, इसलिए मैं कह रहा हूँ। यहाँ पर तो एक पल्स पेयर ऐसे ले लेते हैं, और एक फास्ट ट्रेवल पॉइंट भी है और नाइट विंग भी है। वैसे अगर सच में बोलूँ ये नाइट विंग नाइन लेवल्स का है, चाहिए तो हम ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल हमारे लेवल्स तो सिर्फ पांच ही है। सबसे पहले तो इसे अनलॉक करो। ठीक है कोई जल्दी नहीं है, उसे भी कैप्चर कर लेंगे, ज्यादा मुश्किल भी नहीं है। अभी तो थोड़ी देर में I think रात भी हो जाएगी। हाँ अभी थोड़ी देर में रात हो जाएगा। यहाँ पर एक चेस्ट है, इसे मैं ओपन कर देता हूँ। ओके वैसे भी मेरे को भूख भी लग रही है, कुछ ब्रेड्स मिले इसे खा लेते हैं। और टेक्नोलॉजी पॉइंट्स में मैंने काफी कुछ चीजों को अनलॉक कर दिया। यहाँ पर पैराशूट को अनलॉक कर देते हैं, और फायर बो मेरे हिसाब से जरूरत नहीं होगा, इसे मैं अनलॉक करने वाला नहीं हूँ। लेकिन अभी क्या ना रात हो गया, तो सबसे पहले I think मेरे को कुछ फाउंडेशन बनाना पड़ेगा। एक छोटा सा फाउंडेशन बना देता हूँ ताकि आज की रात मैं यहाँ पर सो सकूँ। ओके चलो बढ़िया, मैंने रूफ भी बना दिया। मैं बेड बना सकता हूँ ना, एक बार चेक कर लेते हैं। ओके बेड बनाने के लिए कुछ फाइबर ही चाहिए, लेकिन ये ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि यहाँ पर पेड़ है ना, इसे ही कट कर लेता हूँ। ओके काफ़ी फाइबर मैंने यहाँ से जमा कर लिया। I think अभी तो मैं आराम से बना सकता हूँ। चलो बढ़िया, मेरे कटीवे को छोड़ देता हूँ, ये जल्दी बना देगा। चलो बढ़िया, हम दोनों ने मिलकर इसको बना भी दिया और मैं आराम से सोने भी चला गया।
ओके तो पहला दिन तो सक्सेसफुली मैं सर्वाइव कर चुका हूँ। वैसे भी स्टार्टिंग में ज़्यादा कुछ होता नहीं है, अभी इन सारी चीज़ों को मेरे को ज़रूरत नहीं है तो तोड़ देते हैं, ये सारे सामान मेरे को वापस मिल जाएंगे। फिलहाल क्या ना मैं सोच रहा हूँ कुछ पल्स पीस बना देते। यहाँ पर मैं वापस ये परमेटिव बेंच बना देता हूँ, देखते कितना पल्स पीस बना सकता हूँ। ओके मैं 9 पल्स पीस बना सकता हूँ, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। वैसे मेरे को ये आउटफिट भी बनाना है, लेकिन इसके लिए क्लोथ्स चाहिए। चलो सबसे पहले तो मैं आउटफिट बना लेता हूँ। तो जल्दी से इन क्लोथ्स को क्राफ्ट कर लेते हैं। ओके आउटफिट तो बन जाएगा मेरे हिसाब से। हाँ एक ही आउटफिट बनाना है और साथ में मेरे को ये पैराशूट भी बनाना है। सबसे पहले तो आउटफिट बना लेता हूँ। ओके आउटफिट तो बन चुका है और साथ में मेरे को पैराशूट बनाना है। फिलहाल मैं पल्स स्पेस कितना बना सकता हूँ? हाँ पल्स स्पेस तो मैं अच्छे खासे बना सकता हूँ, तो पल्स स्पेस बना देते हैं, क्योंकि क्या है ना ज़्यादा से ज़्यादा हमें पल्स को ही कैप्चर करना रहता है, तो उसके लिए पल्स स्पेस ही चाहिए होगा, तभी मेरा एक्सपी जल्दी बढ़ेगा, तब मैं और भी पावरफुल पल्स को कैप्चर कर सकता हूँ। चलो ये तो बन चुका है। वैसे मैं सोच रहा हूँ अपना स्टार्ट पॉइंट्स अपना हेल्थ को इंक्रीज कर लेते हैं, तो अभी इसका कोई ज़रूरत नहीं, इसे मैं तोड़ देता हूँ। यार इसको मेरे को कैप्चर करना है, इसका नाम क्या है? क्रिम्सिस। चलो इसे कैप्चर कर लेते हैं। कटिवा उसे मार दो। अरे मारना नहीं, वैसे कैप्चर करना है उसे। ओ मार देगा इसे भाई, ऑलमोस्ट मारने वाला था यार। यहाँ पर तो मेगा स्पीयर है, इसे कलेक्ट कर लो। यहाँ पर काफी सारे बेरीज है, इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं। चलो इसे मैंने कैप्चर कर लिया और साथ में मेरे को कुछ वूल्स भी मिल गए। वैसे भी वूल्स मेरे को चाहिए थे यार। वैसे मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं बेस कहाँ पे बनाऊँ। वैसे मैं, अरे यार तेरे को क्या हो गया, तू रुक तेरे को बताता हूँ। ओ मेरे को मत मारो यार, मैं रोल क्यों नहीं कर रहा? हाँ कर रहा हूँ। अरे यार कटिवा मारो उसे, तू मर जाएगा। चलो इसे भी कैप्चर कर लेते हैं, कटिवा को ले लेते हैं अंदर, नहीं तो ये मार देगा उसे। भाई नाइट विंग है, कितने लेवल्स के वो। यहाँ पर कुछ चिकन्स है, इनको भी कैप्चर करते हैं। जितना पल्स को हो सके उतना पल्स को मैं कैप्चर करने वाला हूँ, ताकि क्या ना अपने लेवल्स जितना हो सके उतना इंक्रीज हो जाएंगे। यार दो दो चिकन्स आ गए यहाँ पर तो, तो रुक ऑलमोस्ट हो ही गया। वैसे भी मैंने काफी पल्स पीस, ओ मर जाएगा कटिवा तू आ जा। ओके I think दोनों कैप्चर हो गए, बहुत बढ़िया। इसी के साथ मेरा लेवल्स भी 6 हो चुके हैं। नाइट विंग को कैप्चर कर लूँ क्या? थोड़े से और लेवल्स को इंक्रीज करते हैं। इसको अगर एक बार मैंने कैप्चर कर लिया ना तो मैं आराम से काफी सारे पल्स को कैप्चर कर लूंगा यार। लेकिन ये उड़ता भी है ना, इसका एक अटैक भी आराम से मेरे को मार देगा। सबसे पहले तो फूड खा लेते हैं यार। वैसे अपने पास काफी सारे पल्स है, तो मेरे हिसाब से मैं सोच रहा हूँ उसे मार ही सकते हैं, लेकिन क्या ना वो बहुत ज्यादा दूर चला गया यार। मेरा बो, मेरे एरो शायद उसको लगेंगे भी नहीं। लग गया लग गया, बहुत बढ़िया। चलो फिलहाल उसको आने देते हैं यहाँ पर। यार गायब हो गया। अरे भाई वो तो यार, अच्छा गायब नहीं हुआ, मेरे पीछे आ रहा आ रहा आ रहा। इसे अगर एक बार कैप्चर कर लिया ना तो आज मैं बहुत सारे पल्स को कैप्चर कर सकता हूँ। यार मेरा स्टेमिना खत्म हो गया। कहाँ पर ये ये आ रही है, आ रही है, ऊपर आएगा शायद। चलो इसे आने देते हैं। क्या ना यहाँ पर हम आराम से फाइट कर सकते हैं यार। उसके साथ फाइट करना, 6 लेवल वाले निकालते। I think ये अपना ये वाला अटैक करेगा। यार मेरे को ना अपना पल्स को शिफ्ट करते रहना पड़ेगा, नहीं तो ये आराम से, ओ ये वाला अटैक से बचना पड़ेगा। ओ कटिवा तो ऑलमोस्ट गया। ये लंबल पता नहीं उसे मार पाएगा कि नहीं। ओ भाई बचो बचो बचो, एरोस मारते रहना पड़ेगा। इसको कैप्चर कर लिया आज तो मैं बहुत सारे पल्स को कैप्चर कर सकता हूँ। सिक्सटी सिक्सटी का डैमेज हो रही है, मेरे को मत मारो। ये वाला अटैक बहुत मुश्किल है। बचो बचो बचो, बच गया। चलो बहुत बढ़िया। ओ ओ मारना मत, लैम्बॉल का मार। ओ बच गया यार। से आज मैं कैप्चर करके रहना, ऑलमोस्ट लो कर दिया, आधी हेल्थ निकाल दिया इसका। वो हेवी अटैक बस मत कर। ओ इतना आसानी से नहीं होगा ये, मेगा स्पेयर है वैसे तो। अरे मैं फंस गया, अरे वो भी फंस गया, चलो बढ़िया। <laughs> वो खुद भी फंस गया था। ओ पता नहीं उसको अटैक कर रही है भाई, वो मर जाएगा, मैं उसे ले लेता हूँ। <laughs> सही टाइम पे मैंने ले लिया यार। वैसे भी हम तो यार एरोस खत्म हो गए, एरोस खत्म हो गए। अभी लैम्बॉल को ही अटैक करना पड़ेगा इसका मतलब, नहीं तो मैं कटीवा को छोड़ता हूँ यार, कटीवा का हेल्थ कम है, मेरे पास मेगा स्पीयर है। आह मेगा स्पीयर मिस कर दिया इसने यार, ये क्या कर दिया यार। इससे तो 16% दिखा रहा, इससे हम कैप्चर नहीं कर सकते। मेरे पास एरोस नहीं है, नहीं तो मैं कैप्चर कर सकता हूँ इसे। वैसे भी थोड़ा बहुत लो कर ही दिया है इन लोगों ने। और बस यार ये अटैक तो कर रही है लेकिन उसको लग ही नहीं रहा, वो देखो वो ऊपर उड़ रहा है ना। चलो ठीक है, कैप्चर करने की कोशिश करते। ये वाला अटैक बहुत भयंकर मारता है ये। आजा आजा, शायद आ जाएगा, नहीं आएगा यार, ये इतना आसान भी नहीं है यार। लैम्बॉल को ही छोड़ना पड़ेगा, लैम्बॉल ही अटैक कर सकते हैं इसे। क्या है कि कटीवा ग्राउंड पे अटैक कर रही है। ओ यार मैं गलती से आ, सही टाइम पे मैंने ले लिया। ओके, ओ नीचे गिर गया वो तो। I think अभी कैप्चर हो जाएगा, उसका काफी हेल्थ कम है, मेरे हिसाब से हो जाएगा ये वाला अटैक। ओ ये बहुत भयंकर मारता है, 20% I think शायद आ जाएगा, आ जाएगा। ओके आ गया, चलो बहुत बढ़िया आ गया। थोड़ी बहुत फाइट लंबी चली थी लेकिन आ तो गया फाइनली। I think मैं सबसे पहले ना एक काम करता हूँ, पल बॉक्स यहाँ पर बना देता हूँ यार, नहीं बना पा रहा हूँ पता। अच्छा ये बॉस है ना, इसलिए मैं नहीं बना पा रहा हूँ। मेरे को क्या ना थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा। हाँ इतना काफी है, चलो जल्दी बना दो। वैसे मैं बेस नहीं बनाने वाला हूँ, बस मेरे को ये वाला पल चाहिए इसीलिए मैंने लिया है। इसको भी ले लेते हैं, इनका लेवल्स कम है लेकिन ठीक है कोई बात नहीं। ये कटिवा क्या है ना, मतलब ये कटिवा ग्राउंड वाले अटैक्स कर रही है इसलिए दिक्कत हो रही है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी नाइट विंग आ चुका है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसे अभी तोड़ देता हूँ मैं, यहाँ पर तो बेस नहीं बनाने वाला। I think मेरा लेवल्स भी इंक्रीज हो चुके हैं। हाँ मेरे लेवल्स पहले से छह ही थे, हेल्थ मेरे हिसाब से ठीक है। मैं और थोड़ा सा वेट को इंक्रीज कर लेता हूँ यार। सच में यार हमने तो नाइट विंग को कैप्चर कर लिया यार, वो भी पहले ही दिन। I think ये दूसरा दिन है ना, दूसरे ही दिन मैंने नाइट विंग को कैप्चर कर लिया, ये तो बहुत बढ़िया वाली बात हो चुकी है। वैसे अगर मेरे पास एरोस होते ना तो मैं और भी अच्छे से इसे कैप्चर कर सकता था। फिलहाल यहाँ पर कुछ पर्लियम फ्रेगमेंट्स कलेक्ट करते हैं। मेरे को अभी क्या ना वापस कुछ एरोस बनाने पड़ेंगे। अभी अपने पास ये है ना तो उतना दिक्कत नहीं है क्योंकि ये काफी आराम से मार देगा। ओ यार बच्चों को क्यों मारते हो ये लोग ना, छोटे छोटे। अरे यार इसने मार दिया। फाइट अभी स्टार्ट करने के बाद कुछ कर नहीं सकते, मारना ही पड़ेगा। चलो I think इतना लोग काफी है। आ भाई इसने पल्स पियर्स को ये कर दिया यार, ये मर गया, मर जाएगा मर जाएगा। <laughs> ओ भाई वो मर गया था पता है, इसका सामान भी मेरे को नीचे गिर गया, ये देखो। फिर भी मैंने उसे कैप्चर कर लिया यार। मेरे को मार रहा, देख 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 यार मेरे एरोस खत्म होंगे। सबसे पहले एरोस बनाते रुको। मर गया क्या? बच कैसे गया ये यार? चिकी भी बच गया यार, सही में बचा कैसे ये? चलो इसको भी मैंने कैप्चर कर लिया। वैसे जितने पल्स हो सके उतने पल्स को कैप्चर करते रहना पड़ेगा, तभी मेरे लेवल्स इंक्रीज हो जाएंगे। मैं सबसे पहले तो कुछ एरोस बना लेते हैं यार। 21 एरोस, वो के 63, इतने तो बहुत होंगे। इतने बनाने में तो काफी टाइम भी लग जाएगा, लेकिन फिर ठीक है इन्हें बना देते हैं। फिलहाल मैं ये सोच रहा हूँ इसको बनाने देते हैं, लेकिन अगर मैं इधर उधर चला जाऊंगा ना I think ये नहीं बनाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने बेस नहीं बनाया ना।
यार सबसे पहले ना मैं सोच रहा हूँ कि एक बढ़िया सा बेस बनाते हैं। मैं दो तीन जगह को सोच रहा हूँ कि वहाँ पर जाकर बेस बनाऊँ। फिलहाल हमें एरिया भी एक्सप्लोर करना है। वैसे मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट वाली जगह तो यही है क्योंकि ज़्यादा पास में रहेगा, यही एरिया का मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ से हम जाते ही आ जाएगा। फिलहाल तो एरोस को बना देते ये बहुत स्लो बना रहा है यार। सबसे पहले एरोस को बना देते हैं। अरे भाई लगता है इसने फाइट स्टार्ट कर दिया, पता नहीं किससे। यार ये पेंगलेट से इसने फाइट स्टार्ट कर दिया, पता नहीं क्यों भाई। यार मैं तो एकदम आराम से क्राफ्ट कर रहा था। एक काम करता हूँ, कुछ एरोस तो बन चुके इसे कलेक्ट कर लेते हैं। यार वैसे भी ये आराम से मर जाएंगे, लेकिन इन्हें कैप्चर भी कर लेते हैं ना, और थोड़ा सा I think इतना काफी है। ओके ये भी लो हो गया, चलो इसे भी कैप्चर कर लेते हैं। I think ये कैप्चर हो चुका है ना। ओके ये तो कैप्चर हो गया, ये भी हो जाएगा। चलो भाई यार ये मार नहीं पाया लेकिन पंगा ले लिया यार। मैंने जल्दी से अपना नाइट विंग को छोड़ दिया। चलो अच्छी बात है क्योंकि मेरा लेवल्स इंक्रीज हो गया ना, मेरा लेवल सेवन हो चुके हैं। फिलहाल अभी मेरा लेवल्स तो बहुत ही जल्दी जल्दी इंक्रीज हो रहे हैं। अभी तो मैं और भी पावरफुल वाले पल्स को कैप्चर करने वाला हूँ। उस हिरन को कैप्चर करते, वो हिरन को कैप्चर करेंगे ना तो और भी बढ़िया होगा। कबूतर को तो मैंने वैसे भी कैप्चर कर रखा है यार, लेकिन इसने एरोस को बीच में छोड़कर वहां पर फाइट करने के लिए क्यों चला गया मेरे को तो पता नहीं। मेरे को लगा था रेस्ट लेने के लिए गया था, फिर आवाज आया कि भाई किसी को मार दे रहा है ये तो। ओके चलो एरोस तो बन चुका है यार, लेकिन मेरे को कुछ पल स्पेस भी बनाने पड़ेंगे क्योंकि मेरे पल स्पेस खत्म हो गए। इसके लिए मेरे को स्टोन्स चाहिए होगा। मैं काम करता हूँ यहाँ पर कटिवो को छोड़ देता हूँ, ये भी थोड़े बहुत स्टोन को माइन करेगा और साथ में मैं भी माइन कर लूंगा। चलो बढ़िया, काफ़ी स्टोन्स मेरे को यहाँ से मिल चुके हैं। मेरे को ना बहुत सारे पल्स स्पेस बनाने पड़ेंगे। फिलहाल मैं सेवन ही बना सकता हूँ। पर्लिंग फ्रेगमेंट्स तो है, वुड चाहिए होगा। चलो यहाँ पर ही कुछ वुड है ना, इसी को ही तोड़ देता हूँ ना। अभी मेरा टारगेट ये है कि मैं उस हिरन को कैप्चर करने वाला हूँ। वो क्या ना और भी ज़्यादा पावरफुल वाले पल है। चलो बढ़िया, 14 पल स्पीयर्स I think ये काफ़ी अच्छे स्पीयर्स हैं। इतने से मेरे हिसाब से मैं कैप्चर कर ही सकता हूँ। चलो बढ़िया, पल स्पीयर्स तो बन चुके हैं। एरोस मैं और बना सकता हूँ लेकिन चाहिए नहीं। मैं वैसे तो पैराशूट को बना सकता हूँ लेकिन इसके लिए वुड चाहिए होगा। चलो ठीक है, ये मैं बना देता हूँ। ओके अभी तो क्लोथ बन चुका है, बस कुछ वुड चाहिए होगा। वुड मेरे को यहाँ से ही मिल जाएगा ना। पैराशूट बन गया तो क्या है ना, मैं ऊपर से नीचे भी कूद सकता हूँ। मेरे हिसाब से ना मेरे को और कुछ वुड को कलेक्ट कर लेनी चाहिए, ये तो काम आता ही रहेगा। चलो अभी तो मेरे पास काफ़ी वुड भी बन चुका है। सबसे पहले तो ये पैराशूट बना लेते हैं। ओके पैराशूट तो बन चुका है। वैसे गाइस मैं तो एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूँ, मैंने ये सीरीज सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के वजह से ही मैंने स्टार्ट किया था। वैसे मैं कुछ और दिन रुक सकता था, लेकिन आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आ रहे भाई सिर्फ palworld ही चाहिए, सिर्फ palworld का वीडियोस बनाओ। आपने तो काफ़ी कम कर दिया palworld की वीडियोस बनाने में। तो मैंने इसलिए सोचा है कि अभी एक नॉर्मल सीरीज बनाते हैं, मतलब ये एक डेली एपिसोड्स के तरीके से आएगा, ऐसा ही मैं सोच रहा हूँ। तो इसलिए मैंने एक नया सीरीज को स्टार्ट किया हूँ। ये मैं सोच रहा हूँ डेली अपलोड करूँ। 100 डेज के आना वैसे भी बनाने में काफ़ी वक्त भी लगेगा और वैसे भी मेरा वर्ल्ड भी चला गया, तो जब तक वो लोग मेरे को नहीं दे पाएंगे तब तक मैं इसे कंटिन्यू करूंगा। अगर आप अच्छे से इसको सपोर्ट करोगे तो मैं इसे कंटिन्यू रखने वाला हूँ। तो फिलहाल तो इसे तोड़ देते हैं। मेरे पास अभी काफ़ी अच्छे से पाल स्पेस भी है और एरोस भी है, और सबसे बड़ी बात तो मेरे पास नाइट विंग भी है।
इसके साथ बात कर कर देखते हैं, ये कुछ वुड वगैरह हमें दे देगा। चलो इसने तो मेरे को पांच पर्ल्ड्यूम फ्रेगमेंट्स दे दिया। और यहाँ पर ये लिफ्ट में केफी जी, इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं। यार अभी तक ना मेरे को वो हिरन नहीं दिखी यार, यहाँ पर वो हमेशा वो हिरन मेरे को मिल जाती है, लेकिन वो ज़्यादा लेवल्स में भी हो सकते हैं। तो मेरे को क्या ना और कुछ पल्स को कैप्चर करने के बाद जाना चाहिए। वैसे भी मैंने कुछ पल्स बेस तो बना ही दिया। अभी फिलहाल क्या है ना, मैं तो ये सोच रहा हूँ यहाँ पर ही बेस बना देते हैं, मतलब फिलहाल के लिए ये एक अच्छा स्पॉट है, बेस बना सकते हैं। उसके बाद हमें चेंज करना पड़ जाएगा, जब हमें वोर की जरूरत पड़ेगा ना तब हमें चेंज करना पड़ेगा, उससे पहले हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो मैं ये सोच रहा हूँ फिलहाल अभी के लिए मैं यहाँ पर बेस बना दूंगा। चलो बढ़िया, बेस तो बन चुका है। वैसे बेस बनाने का एक, एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि अभी क्या ना मैं लॉगिंग साइट को भी अनलॉक कर सकता हूँ और साथ में स्टोन पिट को भी। यहाँ से क्या ना मेरे को ऑटोमेटिकली वुड भी मिल जाएगा और ऑटोमेटिकली मेरे को स्टोन भी मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी इसे बनाने के लिए कुछ स्टोन्स चाहिए और साथ में पर्लियम फ्रेगमेंट्स भी चाहिए। अगर मैं इन दोनों को बना दूंगा तो क्या है कि यहाँ से मेरे को ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे वुड और स्टोन। लेकिन उससे पहले क्या ना बेस के लेवल्स को भी इंक्रीज करना पड़ेगा। उसके लिए बस मेरे को चेस्ट को रखना पड़ेगा और एक पल को रखना पड़ेगा। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, एक कटीवे को रख देता हूँ। ये क्या ना स्टोन माइन करेगा और मेरे को यहाँ पर एक चेस्ट बनाना पड़ेगा। वो चेस्ट तो वैसे भी हम बनाने ही वाले हैं। ये चेस्ट मैं यहाँ पर बना देता हूँ। वैसे अभी मेरे पास कुछ चीजें हैं, ये जो चीजें अभी मेरे को नहीं चाहिए तो मैं ये क्या ना यहाँ पर रख देता हूँ। अभी फिलहाल इनका कोई जरूरत नहीं है। और ये तो यहाँ पर स्टोन भी माइन कर रहा है। I think मैं अभी अपना बेस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ। हाँ बेस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ। अभी फिलहाल क्या है ना एक परमेटिव वर्क बेंच बनाना है और शेयोडी बेड भी बनाना है। उससे पहले तो मैं शीप को रख देता हूँ। यार मैंने कटिवा को ना कम कैप्चर किया था यार, कटिवा को मेरे को और कैप्चर करना चाहिए था। वैसे मेरे को भूख भी लग रही है, मैं काम करता हूँ फूड भी खा लेता हूँ। परमिटिव वर्क बेंच तो हम वैसे भी बना ही सकते हैं। इसे क्या ना इसके ऊपर बना देते ताकि क्या ना क्राफ्टिंग करने में हमें आसानी हो जाएगा। और पर्लिंग फ्रेगमेंट्स तो मेरे को यहाँ से मिल जाएंगे, इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। I think मेरा वेपन डैमेज हो चुका है यार। खैर ठीक है कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर क्या ना रिपेयर वर्क बेंच भी बना देता हूँ। ओके रिपेयर वर्क बेंच बनाने के लिए मेरे को कुछ स्टोन्स चाहिए। वैसे भी इन लोगों ने कुछ स्टोन्स तो माइन किया ही है, I think इतना काफी है। हाँ अभी मैं रिपेयर वर्क बेंच को भी बना सकता हूँ। इसके बाजू में ही यहाँ पर ये बना देता हूँ। चलो जल्दी से बना दो इसे। ओके इन लोगों ने बना दिया, तो मैं जल्दी से अपने जो टूल है ना इसे रिपेयर कर लेता हूँ। I think इसको भी रिपेयर करने की जरूरत है। एक काम करते हैं सबको रिपेयर कर ही देते हैं, अभी रिपेयर कर ही रहा हूँ तो। ओह शिट, अभी वापस रात होने वाली है। एक काम करता हूँ, कल की जैसा सेम एक नॉर्मल सा यहाँ पर ये बना देता हूँ। वैसे अभी मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर घर, अरे यार वुड भी नहीं है यार, सारा वुड क्या ना मैंने वहां पर एरोस बनाने में ही खर्च कर दिया, तो अभी मैं वो भी नहीं बना पाऊंगा। तो मेरे हिसाब से इतने वुड तो काफी है। वैसे गाइस मैं ये सोच रहा हूँ कि टॉम बेड को कैप्चर कर लेते हैं ना। अगर ह-, यार टॉम बेड को छोड़ो, सबसे पहले इसे कैप्चर कर लेते हैं। इसे कैप्चर करो, इसे मारना नहीं है। वैसे मैं एक काम करता हूँ, इसे लो कर देता हूँ मैं। यार गन नहीं, अरे पूरा मर जाओगे मर जाओगे मर जाओगे। अरे मर जाएगा, मर गया यार। मैंने दो बार पल्स फेयर फेंका था लेकिन कैप्चर ही नहीं हुआ, मेरे को लगा ही था ये मर जाएगा। I think ये कटिवा अपना नहीं है ना, इसे मेरे को कैप्चर करना है। वैसे भी कटिवा का थोड़ा सा ज़रूरत भी है। अरे यार कैप्चर हो जाना, इतना तो लो हो ही चुका है। वैसे भी चार लेवल का था वो, देखो मेरा कटिवा देख रहा है तेरे को। चलो ये तो कैप्चर हो गया। अभी क्या ना, अगर वो टॉम्बेट वगैरह हमें मिल जाएगा तो और भी बेहतर होगा। ओके यहाँ पर ये टैंगी भी है, चलो इन्हें भी कैप्चर कर लेते हैं, ये भी काफी अच्छे पल्स है। वैसे भी ये सो रहा है तो मेरे हिसाब से मैं खुद ही इसको आराम से कैप्चर कर लूंगा शायद। यार ओ मारना मत। ओके मेरे हिसाब से इतना काफी है। चलो बहुत बढ़िया, ये तो कैप्चर हो ही चुका है। अभी इसको भी कैप्चर कर ही लेते हैं, मारना मत। ओके ये भी कैप्चर हो गया। यार वैसे रात है ना, यहाँ पर रात में ना मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, पता है क्यों? कुछ दिखता ही नहीं है यार, पूरा अंधेरा हो जाता है। अभी मेरे को कैसे भी कर कर टॉम्बेट को ढूंढना पड़ेगा, अगर वो मिल जाएगा तो बहुत ही अच्छा होगा। यार मैं तो भूल ही गया, अपने पल्स के लिए मैंने कम से कम बेड्स भी नहीं बनाया था यार। यार फिलहाल अभी जैसे सो रहे वैसे सोने देते हैं, कल मैं इन लोगों के लिए बेड्स बना देता हूँ। अभी सबसे पहले मेरे को ये नहीं वो टॉम्बेट चाहिए, यहाँ पर तो मेरे को वो टॉम्बेट नजर नहीं आ रहा, तो आज मेरे को वो यहाँ पर नजर आ सकता है कि टॉम्बेट बस मिल जाए वो तो मजा आ जाएगा। टॉम्बेट मिल गया तो यहाँ पर तो मेरे को नजर नहीं आ रहा, वो ज्यादातर चांसेस है यहाँ पर रहेगा। ओके ये डिप्रेशन भी है, इससे बेकार है यार, इसे क्या। ओके I think Tom, अरे वो टॉम्बेट नहीं है, वो डे ड्रीम है। टॉम्बेट मिल जाएगा तो काफी अच्छा होगा। आई आ, मिल गया, इलेवन लेवल्स का है। थोड़ा सा मुश्किल तो है ही क्योंकि हमारे पास सिर्फ नाइट विंग ही है। शायद ये कैप्चर होने में और भी दिक्कत दे सकता है हमें। यार मैंने अगर अपना टॉर्च निकाला ना तो लाइट चली जाएगी यार। बस नाइट विंग मरना मत। मैं एक काम करता हूँ, उससे पहले से फूड खिला देता हूँ और साथ में मैं भी खा लेता हूँ। ओके ओ भाई इसने तो आधी हेल्थ डाउन कर दिया यार। नाइट विंग मैंने बोला था ना, नाइट विंग बहुत पावरफुल है। ये देखो आधी हेल्थ तो लेकर आ ही गई और बस थोड़ी सी हेल्थ। यार ये पावरफुल वाला अटैक मत कर, शायद मर जाए, मैं ले लेता हूँ उसे। आजा आजा, मेरे को नहीं लगता ये इतना जल्दी आएगा। ओके ट्वेंटी सेवन परसेंट फिफ्टी आ रहा है, मेरे को लगा ही था ये नहीं आएगा। अरे यार ये इतना जल्दी नहीं आएगा भाई, थोड़ा सा अटैक कर, थोड़ा सा ही, थोड़ा सा ही। आ, मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है, I think इतना काफ़ी आ जाने चाहिए। ओके सिक्सटी हो गया, चलो बढ़िया, चलो काफ़ी अच्छा। अरे यार और किससे पंगा ले लिया, इससे क्यों पंगा ले लिया तुमने यार। मैं एक काम करता हूँ, पैंगलेट को छोड़ता हूँ यार, इसकी वजह से मेरे को ठंडी लग रही है। ओके अबे यार क्या ये अटैक किया यार, पूरा उसको लग गया था भाई। कहाँ पे अटैक कर रहे हो, उसके अंदर फंस गया था क्या? लगता है अभी ये दोनों मेरे को अटैक करने वाले। वैसे इनका अटैक्स क्या है ना बहुत स्लो है, तो मेरे को तो लगेगा ही नहीं यार। इसका डैमेज बहुत ही कम हो रही है यार, लग ही नहीं रही है। और ऊपर से ओके चलो इसने तो पूरा आइस ही कर दिया। और थोड़ा सा बस, थोड़ा सा और यार मेरे से तो डैमेज ही नहीं हो रहा है इसको। I think इतना काफी है, ये कैप्चर हो जाएगा। चलो बढ़िया, वो टॉम्बेट तो हमें कैप्चर, ओके बहुत ही अच्छा है। मेरे लेवल्स भी इसी के, यार कहाँ पे अटैक कर रहा हो यार, लगता है मेरे को ही अटैक करना पड़ेगा। वैसे मेरे से क्या ना ज़्यादा डैमेज नहीं हो रही है मेरे से, से ओह भाई इसको आग लग गया, ये अच्छी बात है। मेरे को अटैक मत कर, अरे यार मेरे को अटैक मत कर बोला था ना। ये पकड़म पकड़ा ही खेल रहा हूँ मैं तो इसके साथ अभी। वो मर जाएगा मर जाएगा, काफ़ी है काफ़ी है, ये तो आराम से कैप्चर हो जाएगा। चलो बहुत बढ़िया है, तो कैप्चर भी हो चुका है। वैसे अभी यहाँ पर मेरे को और टॉम बेड मिल जाएंगे तो और भी अच्छा होगा, लेकिन यहाँ पर मेरे को दिखाई नहीं दे रहा। ये बेकार की बात यह है कि ना ये टॉम बेड सिर्फ रात में ही दिखते हैं और ये इतना रेयर होते हैं कि हमें एक दो ही मिलते मुश्किल से। फिलहाल जैसे तैसे मेरे को एक तो मिल ही गया, एक और अगर मिल जाएगा ना तो मजा आ जाएगा यार। मैं काम करता हूँ अपना स्टैट पॉइंट्स, वैसे अपना हेल्थ भी अच्छा खासा ही है। मैं काम करता हूँ, हाँ इसे इंक्रीज करता हूँ। अपना स्टैमिना भी बहुत कम है। वैसे भी अभी सुबह होने वाली है तो मैं और एक टॉमबेट को तो कैप्चर नहीं कर सकता हूँ, तो अभी चलते हैं। कम से कम मैंने एक को तो कैप्चर कर लिया। आज मेरे को क्या ना वो हिरन को कैप्चर करना है, उसे कैप्चर कर लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो अभी चलते हैं सबसे पहले बेस में, और इस टॉमबेट को एक काम करता हूँ मैं फिलहाल के लिए ये अपने पास ही रख लेता हूँ। और वैसे तो मैं अपने बेस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ, तो बेस को भी मैंने अपग्रेड कर दिया। अभी क्या ना फील्ड बॉक्स को मेरे को बनाना है और कुछ स्ट्रॉ बेड्स बनाना पड़ेंगे। I think वो चीज़ों को मैंने अनलॉक भी नहीं किया। ये क्रशर को तो मैं अनलॉक कर सकता हूँ, इसे अनलॉक कर देते हैं। और इस पल गियर वर्क बेंच को भी अनलॉक कर देते हैं। ये बेरी प्लांटेशन भी चाहिए होगा, रंच भी चाहिए होगा और साथ में फीड बॉक्स भी। तो अभी क्या ना अपने, ओ बहुत ही बढ़िया हुआ, अपने पास दो हिरन्स मेरे को मिल चुके हैं और ऊपर से क्या है ना हमारे बेस में है। तो अभी क्या है कि मेरे पास ज्यादा पल्स मैं रख सकता हूँ और अपना टॉम बेड को भी मैं रख देता हूँ, इसे निकाल देते हैं। नाइट विंग वैसे मेरे पास रहेगा, पैंगलेट को मैं रख देता हूँ। ओके तो अभी क्या है ना वो यहाँ पर ही है, तो मैं उनको अटैक करता हूँ और यहाँ पर बुलाता हूँ। अपना टॉम बेड है और मैं साथ में नाइट विंग को भी छोड़ देता हूँ। तो अभी क्या है ये सारे पल्स मिलकर उसे अटैक करेंगे और मैं इन दोनों को शायद कैप्चर कर लूंगा। अरे यार मेरे को मत मारो सबसे। ओके ये काफी लो हो चुका है, ये देखो कितना लो हुआ। अरे यार बहुत लो, अरे यार मार दिया। I think ये मेरे को मारेगा यार। वो टॉम्बेट क्या कर रहा है यार अपना नाइट भाई, नाइट विंग का हालत बहुत बुरा हो गया। नाइट विंग को निकालो। ओके यार तुम लोग क्या कर रहे हो यार, एक को तो पूरा मार ही दिया। ओ वहां पर भी और भी है। चलो I think काफी लो हो चुका है, इसे हम आराम से कैप्चर कर पाएंगे। मर जाएगा मर जाएगा। ओके और मत अटैक करना, आजा आजा नहीं तो मर जाएगा यार। इसको तो पूरा हेल्थ चला गया यार, मर जाएगा, मर गया यार। बेस में ना कभी कभी ऐसा ही प्रॉब्लम होती है, दोनों पल्स में से एक को भी कैप्चर नहीं कर पाया मैंने तो यार। वैसे मैंने और हिरन्स को वहां पर देखा यार, दोनों हिरन्स को मैं कैप्चर नहीं कर पाया था। और साथ में मेरे पल्स बेस भी थोड़े बहुत कम हो चुका है। I think मेरे को पल्स बेस भी बनाने पड़ सकते हैं। सबसे पहले तो मैं ये स्टोन पिट बनाऊंगा, इसके लिए कुछ वुड चाहिए और साथ में स्टोन्स चाहिए। वैसे इन लोगों ने कुछ स्टोन्स वैसे भी माइन करके रखे तो है, यहाँ से मैं कुछ स्टोन्स को भी कलेक्ट कर लेता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, नहीं तो अपने टॉम बेड को ही छोड़ देता हूँ, ये भी माइन करता रहेगा, मैं भी माइन करता रहूंगा। आज कैसे भी उन हिरन्स को मेरे को कैप्चर करना है और साथ में स्टोन पिट और वुडन पिट भी बनाना है। वैसे मेरे को वुड का भी ज़रूरत हो सकती है तो वुड भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। अरे यार इसने किससे पंगा ले लिया यार। ओके I think उसने दोनों को मार दिया, चलो ठीक है।
ओके तो मैंने काफ़ी सारे चीज़ों को कलेक्ट कर लिया और मेरा बैग भी पूरी तरीके से भर चुका है। यार ये तो बहुत धीरे चल रहा है यार। ऐसा अभी मेरे पास ग्रैपलिंग गन होता तो कितना अच्छा होता। सबसे पहले ना I think यहाँ पर मेरे को एक चेस्ट बना लेनी चाहिए ताकि क्या ना मैं चल सकता हूँ। ओके यहाँ पर ही बना देते हैं ना, यही जगह मेरे सबसे बेस्ट होगा। चलो यहाँ पर ये तो बन जाएगा। और अभी तो मैं स्टोन पिट भी बना सकता हूँ और ये भी बना सकता हूँ। यहाँ पर स्टोन पिट बना देते हैं। चलो बढ़िया, स्टोन पिट तो बन गया। अभी ये वुडन पिट बनाने के लिए मेरे को और कुछ वुड की जरूरत होगा। कुछ सामान को मैं यहाँ पर रख देता हूँ ताकि मेरा बैग थोड़ा सा खाली होगा और मैं ज़्यादा सामान को भी ले सकता हूँ। ओके वहाँ पर एक और नाइट विंग उड़ रही है, उसको भी कैप्चर करना पड़ेगा। ओके मेलपा का भी वहाँ पर है। सबसे पहले ना मैं वुडन पिट ये दोनों को बना देता हूँ। एक बार ये दोनों बन जाएंगे ना तो मेरे को जितना चाहे उतना वुड मिलता रहेगा। बस मेरे को पल्स को रखना पड़ेगा। वैसे वो मेलपा का तो यहाँ पर ही आ रही है। ओके चलो मेरे पास सात पल्स पियर्स है और ये नाइन लेवल्स का है। मैं एक काम करता हूँ, इससे क्या ना आउटसाइड फाइट स्टार्ट करते हैं। चलो मैंने नाइट विंग को तो छोड़ दिया, एक और नाइट विंग घूम रही है, उसे भी कैप्चर करते हैं। फिर कहाँ पे भाग रही है यार, इसको तो इतना भाग रही है यार, उस लग भी नहीं रही है। चलो इसको कैप्चर करने के बाद उससे भी कैप्चर कर लेते हैं, अगर ये जल्दी कैप्चर हो गया तो। यार वहां पे कहाँ पे जा रहा है, मेरा बेस की ओर जा रहा है क्या? ओके लो हो गया, I think मर जाएगा, इतना काफी है, इतना काफी है। ओके आ गया, बहुत बढ़िया यार, एक ही पल्स फिर में आ गया। तो अभी इस नाइट विंग को भी कैप्चर करते हैं। इलेवन लेवल्स का है, इसे कैप्चर कर लेंगे तो बहुत बढ़िया होगा। आधी हेल्थ तो ऐसे ही निकल गई यार। इसका ये वाला अटैक तो बहुत ज्यादा पावरफुल है। ये जब अटैक कर रही है ना तब मेरे को बचाना पड़ेगा इसे। ओह ये तो मेरे को देख रहा भाई, ये पावरफुल वाली अटैक। बचो बचो बचो, पता नहीं कहाँ पे चला गया। ओ मर जाएगा मर जाएगा मर जाएगा, इतना काफी है, इतना काफी है यार। ये मारेगा तो नहीं, आएगा तो एकदम पक्का मारेगा मेरे को। ओके आ गया आ गया, बहुत बढ़िया यार, दोनों को मैंने कैप्चर कर लिया। दोनों पावरफुल पल्स एक ही एक ही पल्स पर मैं कैप्चर हो गया। वो हिरन भी कैप्चर हो जाता ना तो और भी अच्छा होता। खैर यहाँ पर जो पर्लिंग फ्रेगमेंट्स है इसे कलेक्ट कर लेते हैं। अभी तो मेरे पास दो नाइट विंग हो चुके हैं, मैं और थोड़ा सा पर्लिंग फ्रेगमेंट्स बना लेता हूँ। जितना हो सके उतना पल्स पे सभी बनाने हैं। यार जल्दी से ना कोई ट्रैवलिंग वाली पल बना देंगे ना तो बहुत बढ़िया होगा। क्या ना भागते रहने से तो काफ़ी देर होती है। वैसे भी मेरे को जितना पता मैं मेलपाका का सैडल बना सकता हूँ। हाँ इसका सैडल बना सकता हूँ और मेरे पास सारे सामान भी है। बस मेरे को ये पलगेयर वर्कबेंच को बनाना पड़ेगा, इसके लिए वुड चाहिए और साथ में क्लोथ भी चाहिए। फिर ठीक है वो दोनों तो मेरे को मिल जाएंगे, ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल उससे पहले ना मैं लॉगिंग साइट को बना देता हूँ। एक बार ये दोनों चीज़ें मेरे को अच्छे से मिलते रहेंगे ना तब मैं जो चाहे वो बना सकता हूँ। स्टोन के लिए कोई माइन क्यों नहीं कर रहा? एक काम करता हूँ, यहाँ पर क्या है ना, इस नाइट विंग को मैं अपने पास ले लेता हूँ और इसको यहाँ पर छोड़ देता हूँ। ये क्या ना इसका माइनिंग टू है तो ये माइनिंग करेगा। बस वुड के लिए मेरे को एक और चाहिए होगा। फिलहाल मेरे पास मेलपा का भी है, इसको टैंजी की जगह ले लेता हूँ और टैंजी को यहाँ पर छोड़ देता हूँ। ये भी बहुत सारे काम करता है यार, लेकिन मैंने इन लोगों के लिए बेड्स भी नहीं बनाया यार। सबसे पहले तो बेड्स बनाने पड़ेंगे ना। फिलहाल अभी मेरे पास तीन ही पल्स है। अभी क्या ना मैं यहाँ पर ही बनाने वाला हूँ, बाद में इनको एडजस्ट करेंगे। अरे यार वुड का बहुत कमी यार, एक बना रहा हूँ वुड चाहिए हो रहा।
तो फिलहाल तो काफ़ी वुड तो मैंने कलेक्ट कर लिया, तो जल्दी से कुछ स्ट्रिप्स बेड्स बना देते हैं इन लोगों के लिए। फिलहाल तीन ही चाहिए। ओके चलो मैंने तीन तो बना दिया। और मेरे को पल बॉक्स भी चाहिए होगा ना। हाँ पल बॉक्स में मैं बना सकता हूँ, यहाँ पर ही बना देता हूँ कि यार बहुत ज़्यादा प्लेस कंजम्पशन कर रहा है। और मेरे को क्या ना प्लांटेशन भी बनाना पड़ेंगे ना। फिर ठीक है, फिलहाल मैं यहाँ पर बना देता हूँ। लगता है मेरे को अपने घर को शिफ्ट करना पड़ेगा। वैसे क्या ना अभी ये बेरी प्लांटेशन भी बनाना पड़ेगा जिससे ये फूड भी बना पाएंगे। उसके लिए तो वुड चाहिए, वो तो मेरे को यहाँ पर मिल जाएगा। एक बार मैं उस हिरन को अगर कैप्चर कर लिया ना तो बहुत बढ़िया होगा। यार मेरा घर ना यहाँ पर बढ़िया नहीं लग रहा, मतलब क्या है ना, मैं अगर यहाँ पर इनको बेड्स बनाऊंगा तो दिक्कत हो जाएगा। सबसे पहले तो इनके लिए आधा फूड तो नहीं रख पाऊंगा। चलो ठीक है, इतना फूड ठीक है। मैं यहाँ पर बेरी प्लांटेशन ही बना देता हूँ ना। एक बार ये बना दिया तो यहाँ से मेरे को फूड मिल जाएगा। चलो इसे बना दो। I think ये मिशन भी हो चुका है और मैं अभी अपना पल बॉक्स को भी अपग्रेड कर सकता हूँ, तो जल्दी से इसे अपग्रेड कर देते हैं। और अभी तो मैं एक और पल को भी रख सकता हूँ, टैंजी को रख देते हैं। यार सबसे पहले ना मैं ये चीज़ तो भूल ही गया कि मेरे को पल्स स्पीयर्स बनाने थे यार। अभी तो मैं ज़्यादा नहीं बना सकता हूँ क्योंकि मेरे पास वुड ही नहीं है। सबसे पहले ना वो हिरन को कैप्चर करके लेकर आना पड़ेगा। उससे अगर कैप्चर करूंगा ना वो क्या है कि वुड काटेगा मेरे लिए। ओके इसने ये तो बना दिया। फिलहाल नाइन पल्स स्पीयर्स है, मेरे को और वुड चाहिए होगा। यार यहाँ पर ना जितने भी पेड़ थे उसको तो मैंने काट लिया, I think और भी आ चुके हैं। खैर ठीक है, और कुछ पल्स स्पीयर्स बना कर ही जाता हूँ। वो हिरन क्या ना उतना जल्दी कैप्चर नहीं होगा। मेरे हिसाब से अभी मैंने काफ़ी वुड को कलेक्ट कर लिया। एक बार देखते कितना पल्स स्पेस बना सकते हैं, फिफ्टीन। चलो ठीक है, काफ़ी अच्छा पल्स स्पेस है, इसे जल्दी से बना देते हैं। चलो बढ़िया, इसने तो पल्स स्पेस बना दिया। कुछ एरोस, एरोस मेरे पास है, क्लोज की ज़रूरत है क्योंकि मेरे को क्या ना वो भी बनाना पड़ेगा ना। मैं अगर चल के जाऊंगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा, तो मेरे को ये बनाना पड़ेगा। अरे यार इसके लिए भी काफ़ी वुड चाहिए। खैर ठीक है, मैं उसे कैप्चर करके लेकर आऊँगा, वो यहाँ पर शायद मेरे को मिल जाएगा। सबसे पहले तो एक और वूल को मैं क्राफ्ट करने के लिए रख देता हूँ। ओके वो फायरफॉक्स मेरे को दिख गया यार, उसे कैप्चर करते हैं। वो क्या ना फूड वगैरह बनाने में हमें मदद करेगा। मैं फिलहाल अपना नाइट विंग को छोड़ देता हूँ। वैसे ये आराम से उसे मार देगा, लेकिन उसे मारना नहीं है। ओ भाई आधी हेल्थ डाउन कर दिया इसने, वो मार ही जाएगा बेचारा। वैसे ये छह लेवल्स का ही है, आराम से कैप्चर हो जाना चाहिए। ओके चलो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया। यार वहां पर और भी फायरफॉक्स मेरे को दिख गए। यार वो हिरन मेरे को नहीं दिखाई दे रही यार। अभी क्या ना यहाँ पर जितने भी पेड़ थे वो तो मैंने कट कर लिया। I think वहां पर मेरे को जाना पड़ेगा वुड को कट करने के लिए। नहीं तो मैं एक बार यहाँ पर चेक कर लेता हूँ इन लोगों ने कितने वुड को माइन किया। यार तुम लोग प्लांटिंग वगैरह कर रहे हो कि नहीं? एक ही वुड लगता है इसने सारे वुड को यहाँ पर रख दिया। कितना? एटीन। टाइम लगेगा यहाँ पर जमा करने में। ये लोग क्या ना स्लो माइन करते हैं। वैसे मेरे को तो वो हिरन को कैप्चर करना है, देखते हैं अगर वो मिल जाएगा तो काफी बढ़िया होगा, क्योंकि वो क्या ना वुड माइन करता है। यार इससे भी कैप्चर कर लेते हैं ना। ये लिफमंक यार ये भागता है। palworld में यही एक पल है जिसको अटैक करने से भी कुछ केयर नहीं करता और ये भाग जाता है, पता है। यही एक पल है और कोई ऐसा पल नहीं है जो अगर तुम अटैक करोगे ना तो वापस तुम्हें अटैक नहीं करेगा। ये देखो कैसे भाग रहा है। I think ये आराम से आ जाएगा शायद सेवेंटी वन परसेंट। ओके चलो बहुत बढ़िया आ गया। वैसे ये भी मेरे हिसाब से पेड़ काटेगा है ना। हाँ ये भी पेड़ काटेगा और काफी अच्छे काम भी करता है। लेकिन अभी तो सबसे पहले मेरे को उस हिरन को कैप्चर करना पड़ेगा। ओके चलो इससे भी कैप्चर कर ले क्या, ये तो काफी अच्छा लेवल का ही है, इलेवन लेवल्स का है और ये आराम से शायद कभी-कभी आराम से कैप्चर हो जाता है। उतना पावरफुल वाली पल नहीं है, लेकिन एक बार देख ही लेते कितना पावरफुल है। ओ भाई यार ऊपर एक और है, वो देखो ऊपर एक और है। मैं इस पत्थर के पीछे छुप जाता हूँ यार, मेरे को मारने के लिए क्यों आ रहा? अब यार मेरा नाइट विंग को क्या हो गया, पता नहीं उसे क्या हो गया। मारो इसे। वो ऊपर देखो, ऊपर से अटैक कर रहा है, वो चुप चुप कर अटैक कर रहा है। ओह भाई सब गंदा यार, बहुत गंदा अटैक किया। सबसे पहले मैं इसे खत्म कर देता हूँ, मतलब कैप्चर कर देता हूँ। I think अभी ये मेरे को देख रही है, मेरे को अटैक मत कर, मर गया I think. यार ये पत्थर, यार पत्थर की वजह से फंस गया था यार, नहीं तो ये पूरा लो हो ही जाता। काफी है, काफी है, बच गया यार। इसने तो इसको बांध दिया भाई, बहुत लो कर दिया यार। यार दो है ना, इसीलिए दिक्कत हो रही है यार। अरे यार यार मिस हो गया, बच गया काफी। ओ मेरे को मार दिया यार, ऊपर से अटैक कर रहा, वो नीचे आ गया। ओके I think ये आ जाएगा, आ गया, चलो बहुत बढ़िया। इसी की वजह से मेरा लेवल्स भी इंक्रीज हो गया। चलो नाइन हो चुके हैं, बहुत बढ़िया। आधी हेल्थ तो निकल गई इसका, मेरे को मारा मत। ओके और थोड़ा सा, और थोड़ा सा, थोड़ा सा, खत्म है, खत्म, काफी है I think, काफी है। चलो मैं इसको ले लेता हूँ। I think मेरे हिसाब से आराम से आ जाने चाहिए। हाँ चलो ये तो आराम से आ गया। चलो काफी अच्छे पल्स तो हमें मिल गए, इसे मैं ले लेता हूँ। थोड़ी बहुत पावरफुल वाली पल है। एक काम करते इसे भी कैप्चर कर लेता हूँ, जितना हो सके उतना पल्स को मेरे को कैप्चर कर लेनी चाहिए। अरे यार ये तो मार ही गया, वो देखो वो बेचारा भाग रहा है भाई, तुमको कैसे छोड़ देते हैं। चलो I think इतना काफी है, कैप्चर हो जा अभी। वैसे मैं ऊपर जाऊंगा तो मेरे को चिल्लेट भी मिल जाएगा यहाँ पर, उसे भी मैं मार दूंगा। मेरे हिसाब से अभी मैं मार ही सकता हूँ। वैसे एक काम करते जाकर उसे भी कैप्चर कर ही लेते, वो तो और भी ताकतवर वाली पल है। लेकिन यार वो ऊपर रहेगा और मेरे को भागते हुए जाना पड़ेगा। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से थोड़ा सा वुड को कलेक्ट करते हुए जाता हूँ। वैसे भी मेरे को वुड का जरूरत है। अरे यार मेरा वेपन भी अभी टूटना था। खैर ठीक है इसे छोड़ दो, मैं बाद में वुड को कलेक्ट कर लूंगा। मेरे हिसाब से वैसे भी वो लोग भी माइन करते हुए रहेंगे। तो अभी तो वैसे भी मैं चिल्लेट के पास पहुंच चुका हूँ। मेरे पास अभी क्या ना दो नाइट विंग है, तो उतनी दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं इन दोनों को शिफ्ट करता रहूंगा। और यहाँ पर तो ये भी मेरे को मिल चुका है यार, और नाइन लेवल्स का है, मेरे हिसाब से ये मेरे को मिल जाएगा। सबसे पहले तो इसे कैप्चर करते, एक ही है ना, आराम से कैप्चर कर पाएंगे इसे। अरे यार उसको अटैक नहीं करना, किससे फाइट कर रहे हो उससे? अरे यार यार मैंने यहाँ से इससे फाइट स्टार्ट कर दी, कहाँ पे है? I think ये मेरे को अटैक करेगा। ओके चलो वो उसे छोड़ दे, उसे छोड़ दे यार, उससे क्यों मार रहे हो, वो भाग जाएगा वैसे भी। इसको अटैक कर, भाई सब बच गया यार। चलो ऐसे भी मेरे पास दो नाइट विंग है तो मैं इनको शिफ्ट करता रहूंगा। ये गया, ओ भाई बच गया था यार, ये बच गया। चलो और थोड़ा सा लो करो, ऐसे इसे हम आराम से कैप्चर कर सकते हैं यार। मेरे को मारो मत यार, मार दिया यार, मारना नहीं था यार। यार पता नहीं ये इस हिरन को मैं कैप्चर ही नहीं कर पा रहा हूँ। खैर ठीक है, यहाँ पर चिलेट होनी चाहिए ना, चिलेट कहाँ पे चला गया? फिलहाल तो मैं अपने हेल्थ को इंक्रीज कर लेता हूँ। वैसे वो यहाँ पर ही है ना, हाँ चिलेट तो यहाँ पर ही है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा, पता नहीं कहाँ पर चलेगी यार। उसे छोड़ दे यार, उसे क्यों मार रहे हो? ये चिलेट कहाँ पे चला गया? वैसे भी अभी रात होने वाली है यार। ये चिलेट तो यहाँ पर ही होना चाहिए ना, मेरे को दिखाई क्यों नहीं दे रही है? I think वो भाग गई क्या? लगता है हमें देखकर वो भाग गया। कहाँ पे है? नहीं तो मैं यहाँ पर थोड़ी देर इंतजार करता हूँ, शायद वो यहाँ पर होनी तो चाहिए यार, पता नहीं कहाँ पर है। ओके क्या हो गया यार, रात हो गया, यहाँ पर चिल्लेट ही नहीं है। मैं चिल्लेट के पास तो पहुंच गया हूँ लेकिन यहाँ पर चिल्लेट नहीं है भाई, ये क्या है? ऐसा तो नॉर्मली नहीं होता, कुछ ग्लिच विच चल रही है क्या? ओके दिख गया दिख गया, थोड़ा सा दूर चला गया था ये। चलो अपना नाइट विंग को छोड़ देते हैं। कहाँ पे है? दिख गया, 11 लेवल्स का चिलेट है, इसके साथ फाइट स्टार्ट आ रहे हैं। उसके पीछे ही क्यों पड़े हो? कितना डैमेज हुआ मेरे को? क्या ना अपने दोनों नाइट विंग्स को चे-, अरे यार इसने मेरे को अटैक कर दिया। लगता है मेरा आर्मर, अच्छा आर्मर डैमेज नहीं हुआ। कहाँ पे चला गया यार? यहाँ पे फाइट करना था ना, वहां पे क्यों जा रहे हो? वैसे भी मेरे पास दो नाइट विंग्स है, मैं उन दोनों को शिफ्ट करता रहूंगा। यार मेरे पीछे क्यों अटैक करना है तुम्हें? वो देख, ओहो भाई ये कौन सा अटैक है? जब मैं पिछली बार इसके साथ फाइट किया ना तब ये ऐसा फाइट नहीं किया था, मतलब तब ये ऐसा अटैक नहीं किया था। ओ, ओ रुको रुको, एकदम जंप मार रही है। I think ये भी नया नया अटैक सीख लिया। खैर ठीक है, मेरे हिसाब से अपना नाइट विंग आराम से इसे संभाल लेगा जितना मेरे को लगता है। 700 का हेल्थ है। ओके 500, ये वाली अटैक लग जानी चाहिए बस एक बार। 100 का डैमेज हो चुका है। ओके यार इसको ना कभी कभी एक एक का डैमेज हो रही है। यार इसने ना नया अटैक सीख लिया यार। ओ इसने आग लगा दिया, आग लगा दिया उसको। मेरे को अटैक कर रही है, मेरे को अटैक कर रही है। एक काम करते पल्स पे फेंक देते भाई। नाइट विंग दूसरे को चेंज करना पड़ेगा अभी, शायद ये नहीं आएगा यार। 100 से नीचे लेकर आना पड़ेगा। मेरे को अटैक मत कर। ओ, ओ मार देगा क्या तू? काफी है भाई, क्या जंप मार रही है यार। पहले ऐसा वाला अटैक नहीं था इसके पास। आजा, 40 का था इसको तो, 40 हेल्थ है लेकिन फिर भी पता नहीं यार क्या दिक्कत है भाई, इतना कम हेल्थ है फिर भी देखो कैप्चर ही नहीं हो रही। I think चलो हो गया, चिल्लेट को कैप्चर कर लिया। और इसी के साथ मेरा लेवल्स भी 10 हो चुके हैं यार। इसी के साथ अगर एक और टॉम बेड मिल जाएगा तो मजा ही आ जाएगा यार। क्या है ना, भागते हुए जाने में बहुत बेकार लगता है मेरे को पता है। जल्दी से अगर 15 लेवल्स कर देंगे तो नाइट विंग का सैडल बना सकता हूँ। वैसे इस हिरन से राइड करने में ही बढ़िया लगता है। I think वो हिरन का सैडल बनाने में शायद टाइम लगेगा, उसको 12 लेवल्स चाहिए। फिलहाल तो मैं मेल्पा का भी सैडल बना सकता हूँ। मैं इस बार क्या ना अपना स्टैमिना इंक्रीज करने वाला हूँ। बार बार तो मैं अपना हेल्थ को इंक्रीज कर रहा हूँ। अभी अगर नाइट विंग दिख जाएगा तो बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन यहाँ पर मेरे को कोई नाइट विंग तो नहीं दिख रहा। मेरे मतलब टॉम बेड का, मैं बार बार टॉम बेड को नाइट विंग बोल दे रहा हूँ और नाइट विंग को हिरन बोल देता हूँ। ओके यहाँ पर तो मेरे को कोई भी टॉमबेट तो नहीं दिख रहा, ना ही कोई हिरन विरन दिख रहा है। ये डिप्रेशन बहुत सारे दिख रहे हैं। ये देखो यहाँ पर भी ये डिप्रेशन ही मेरे को दिख रहा है यार। पता है वो टॉमबेट उतना भी आसान नहीं होता, वो नॉक्स है ना। ओके यार जब मैं इसके साथ फाइट, यार कौन है भाई? अरे यार रुको, तुम लोगों को नाइट विंग छोड़ देता हूँ, इससे फाइट करो तुम लोग। I think मर गया, एक तो मर ही गया, वैसे भी मर ही गया। चलो अरे यार एक और है। वैसे भी मेरे को इनसे फाइट नहीं करना, मेरे को तो वो टॉमबेट चाहिए। मैं चलता हूँ यहाँ से। सबसे पहले तो अपने बेस में चलते हैं। मेरे को तो वो टॉमबेट चाहिए यार। मेरे को लगा कि ये टॉमबेट मिल गया, लेकिन ये अपने बेस वाला ही है। फिलहाल तो अपने सारे पास सो रहे। टॉमबेट यार मिल जा।
यहाँ पर तो मेरे को कोई टॉम्बेट तो नहीं मिल रहा। मैं सबसे पहले ना इस शिल्लेट को मैं अपने पास ले लेता हूँ। इसकी जगह पे कटिवा का I think ज़रूरत नहीं, नहीं तो मैं इन दोनों में से एक को रख सकता हूँ कटिवा की जगह पे। अभी तो मेरे पास सारे के सारे काफ़ी पावरफुल वाले पल्स है। एक बार वापस इसी जगह में जाकर देखते हैं, अगर इस बार हमें टॉम्बेट मिल जाएगा तो बहुत ही बढ़िया होगा। यार ये डिप्रेशन बार बार मेरे पीछे पड़ जा रहे हैं यार। कोई ट्रैवलिंग पल होता तो कितना अच्छा होता। रात में ना बड़ी दिक्कत ये होती है कि हमें ठीक से दिखाई नहीं देता। टॉम्बेट पिछली बार तो मेरे को यहाँ पर ही मिला, वैसे अभी भी यहाँ पर मिल जाएगा तो काफ़ी अच्छा है। ये डिप्रेशन बार बार मेरे को दिमाग खा रहा है यार, बार बार ये आ जा रहा है। मैं एक काम करता हूँ, नाइट विंग को छोड़ देता हूँ, ये खुद ही संभाल लेगा। टॉम्बेट टॉम्बेट, पता है टॉम्बेट को ढूंढना उतना आसान नहीं होता, वो काफ़ी रेयर पल होता है। वैसे मेरे को पता नहीं मैंने ये कितना <laughs> बार कह दिया यार, मिल जाए यार। I think आज टॉम्बेट मेरे को मिलने वाला नहीं है, क्योंकि अभी थोड़ी देर में सुबह भी हो जाएगी। वो ट्रैवलिंग पल होता ना यार, मेरा बैग भी भर चुका है। अरे यार मैंने काफ़ी वुड भी ले रखा था। I think अभी क्या ना मेरे को घर जाना पड़ेगा फिलहाल। ओके यहाँ पर कुछ तो फ्रूट है यार, यहाँ पर मेलपा का भी है। चलो इस फ्रूट को भी कलेक्ट करते हैं। ये तो ड्रैगन वाली फ्रूट है ना? हाँ ये इग्निस ब्लास्ट वाली फ्रूट है, इसे मैंने कलेक्ट कर लिया। फिर किसको मार रहे हो यार? डे ड्रीम को मार रहा है ये। एक काम करते हैं, इनको भी कैप्चर कर लेते क्या? मेलपा का वैसे भी मेरे पास एक ही है यार, उसको क्यों मार रहा है यार? इसको मारो, चलो इसे मारो, इसको कैप्चर कर लेते हैं। I think ये मेरे को अटैक करने, अरे यार वो भी उठ गया। अरे यार वो क्यों उठ गया? चलो ये वैसे भी थोड़ा सा लो हो ही चुका है, वो भी लो हो चुका है, उसे भी कैप्चर कर लेते हैं। ओके चलो एक मेलपा का कैप्चर हो चुका है, I think ये भी कैप्चर हो गया। चलो बहुत बढ़िया। यार वो सो क्यों गया? उसका दोस्त तो वैसे भी मेरा हाथ में आ ही चुकी है। यार मैं चल नहीं पा रहा, मैंने बहुत सारे सामान ले रखा था। फिर ठीक है कोई बात नहीं है, इसे मैं ऐसे ही हरा सकता हूँ। और बस थोड़ा सा हेल्थ, मर जाएगा शायद। मर गया, मेरे को लगा ही था मर जाएगा, ये तो ऐसे मर गया और सुबह भी हो गई यार। फिर ठीक है मेरे हिसाब से अभी मेरे को ऐसे ही चलते हुए जाना पड़ेगा यार, लेकिन बहुत दूर है यार, मैं इस तरीके से जा नहीं पाऊंगा। एक काम करता हूँ, थोड़ा सा फूड खिला देता हूँ, शायद इससे थोड़ा सा वेट कम हो जाएगा। वैसे थोड़ी बहुत तो वेट तो कम हो ही गया। मैं एक काम करता हूँ, इसको नीचे गिरा देता हूँ। हाँ और थोड़ा सा मेरे को नीचे गिराना पड़ेंगे। चलो मेरे हिसाब से इतने काफ़ी है, अभी मैं आराम से जा सकता हूँ। ओके मेरे को ये हिरन दिख गया, चलो यहाँ पर इसे कैप्चर कर देते हैं, चिल्लेट को भेजते हैं। ओ भाई बहुत भयंकर डैमेज किया। अरे यार मैंने इसको क्यों कलेक्ट कर लिया? ओ मेरे को मत मार यार चिल्लेट, क्या यार, यह इसको मार यार। इस बार इसको कैसे भी कैप्चर करना है यार, इस बार इसको नहीं मारेंगे। इस हिरन को कैप्चर कर लेंगे तो वुड का समय, वुड का, ओ भाई यार मेरा ध्यान नहीं दिया, ये इधर से उधर से आया ना, मेरे को समझ ही नहीं आया था। I think काफी है, काफी है मेरे हिसाब से, इतना हेल्थ तो काफी है, आराम से हो जाना चाहिए। ओके सिक्सटी, चलो फाइनली इसे मैंने कैप्चर कर ही लिया आखिरकार। यार मैंने तो कुछ ज्यादा ही सामान ले लिया। फिलहाल अभी जल्दी से बेस में चलते हैं। वैसे मैं अगर सच में बोलूं अपना प्रोग्रेस तो काफी बढ़िया चल रही है, क्योंकि मैंने चिल्लेट को कैप्चर कर लिया। अरे क्या हुआ, काफी अच्छे पास को मैंने कैप्चर कर लिया। सबसे पहले तो ये सारे सामान को मैं इसके अंदर रख देता हूँ। पूरा मेरा बैग भर गया, मेरा वेट भी कम हो चुका है। क्या ना मैंने कटिवा को निकाल दिया ना, इसलिए कम हो गया। I think अभी मैं ये बना सकता हूँ ना। ओके कुछ क्लोथ्स ही चाहिए। I think clothes वैसे भी मैंने बनाने के लिए रख दिया था। हाँ बहुत बढ़िया, चलो अभी मैं इसे बना भी सकता हूँ, इसको यहाँ पर बना देता हूँ। ओके ये तो बन चुका है, अभी मैं मेलपा का सैडल बना सकता हूँ यार, लेकिन मेरा लेवल्स कितना, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। लेवल्स तो टेन है। थ्री शॉट बो ये मेरे को चाहिए होगा, इसे मैंने अनलॉक कर दिया। और परमेटिव फर्नेस भी चाहिए होगा। Feathered hair band I think ये उतना कुछ खास नहीं है, ये मेरे को नहीं चाहिए। और ये दोनों आउटफिट को भी मैं अनलॉक कर देता हूँ। और ये हॉट स्प्रिंग को भी अनलॉक करना ही है, नेल्स को भी अनलॉक करना ही है। वैसे अभी क्या है ना, दो लेवल्स होने के बाद मैं हिरन को बना सकता हूँ, मतलब हिरन का सैडल बना सकता हूँ। तो फिलहाल तो मेलपाका का ही सैडल यूज करना पड़ेगा। फिर ठीक है, इसे ही बना देते हैं, चलने से तो बेहतर यही है। चलो बहुत बढ़िया, ये तो बन चुका है। अभी तो मैं इस मेलपाका को भी राइड कर सकता हूँ यार, लेकिन एक और है, वो पत्थर वगैरह तोड़ता है ना, उसका नाम मैं भूल गया। हाँ याद आ गया, वो रशोर। उस रशोर को अगर मैं कैप्चर कर लिया ना, उसको भी मैं राइड कर सकता हूँ। उसको क्या है ना, बस हमें तोड़ने के लिए यूज कर सकते हैं और कुछ खास नहीं है, मतलब पत्थर वगैरह हम तोड़ सकते हैं। फिलहाल ये स्मेल पका का स्पीड उतना भी कुछ खास नहीं है, लेकिन ठीक है। फिलहाल तो एक काम करते हैं, स्टैंची को निकालते हैं और इसको रखते हैं। चलो अभी काफी बढ़िया है। ये वुड को माइन करता है, दो है इसका वुड माइन करना, और ये स्टोन को माइन करता है, तो ये काफी बढ़िया है। वैसे यार मेरे को साथ में अपने बेस को भी इंक्रीज करना पड़ेगा, बस मेरे को कैंप फायर ही बिल्ड करना है ना, तो कैंप फायर तो बड़ी बात है ही नहीं। मैं काम करता हूँ, कैंप फायर यहाँ पर बिल्ड कर देता हूँ। चलो जल्दी से इसे बना दो। चलो बन गया। वैसे मैं चाहूँ तो अपने बेरीज को भी ये कर सकता हूँ, इसे भी कुक करने के लिए रख देते हैं। I think अभी फायर वाले को रखना पड़ेगा शायद। खैर ठीक है, सबसे पहले तो अपने बेस को अपग्रेड कर देते हैं और मेरे को बिल्ड एक स्टैचू बनाना पड़ेंगे। शायद मैंने स्टैचू को अनलॉक किया ही नहीं। हाँ मैंने स्टैचू को अनलॉक किया नहीं यार। इसे बनाने के लिए पर्लियम फ्रेगमेंट्स चाहिए यार। वैसे भी पर्लियम फ्रेगमेंट्स मेरे को यहाँ से ही मिल जाएंगे, यहाँ से मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। चलो काफ़ी बढ़िया हुआ, काफ़ी कुछ मैंने पर्लियम फ्रेगमेंट्स तो कलेक्ट कर लिया। अभी मैं बना सकता हूँ ना, हाँ अभी मैं स्टैचू तो बना सकता हूँ। इसको फिलहाल यहाँ पर बना देते हैं, ये वैसे हमें उतना ज़रूरत तो नहीं होगा। चलो बढ़िया, स्टैचू तो बन चुका है। ये काम करते हैं, एनहेंस भी कर ही लेते हैं। अगला करने के लिए चार चाहिए। अभी तो मैं अपना बेस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ। चलो बढ़िया, बेस को अपग्रेड कर दिया। बस मेरे को एक क्रशर बिल्ड करना है यार। अभी ये आखिरी वाला बच गया, इसके लिए भी बस मेरे को पर्लियम फ्रेगमेंट्स ही चाहिए। I think मैंने सारे पर्लियम फ्रेगमेंट्स कलेक्ट कर लिया। नहीं नहीं और भी है। चलो इसके साथ राइड करते हुए जाते हैं ना, जल्दी पहुंच जाएंगे। वैसे ये उतना भी स्पीड तो नहीं है, अभी के लिए काफी है। वैसे अगर मैं एक बार क्रशर बिल्ड कर दूंगा ना, तो उसके बाद मेरे को पर्लियम फ्रेगमेंट्स आराम से मिल जाएंगे, लेकिन उसके लिए भी ज़्यादा स्टोन्स भी चाहिए होगा। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, क्रशर यार इससे ना तोड़ दो, इसको मेरे को यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। ओके मेरा ये भी टूट चुका है। फिर मैं अभी क्रशर तो बना ही सकता हूँ, मैं इसको यहाँ पर बना देता हूँ। फिलहाल तो मेरा टूल्स तो डैमेज हो चुके हैं। सबसे पहले तो मैं इसे रिपेयर कर लेता हूँ। यार मेरे हिसाब से मेरे को टूल्स को भी अपग्रेड करनी चाहिए। ओ यार इसके साथ फाइट स्टार्ट हो गया। फिर ठीक है, इसे पूरा लो कर दो तुम लोग। ऑलमोस्ट खत्म है, खत्म है, खत्म है। भाई मैंने पल्स फिर फेंका था यार, कैप्चर ही नहीं हुआ। यार यार इसे जल्दी से बना दो, टाइम लग रहा है। चलो बहुत बढ़िया, इन लोगों ने क्रशर को भी बना दिया। अभी मैं चाहूँ तो कुछ पर्लिंग फ्रेगमेंट्स बना सकता हूँ, लेकिन क्या ना अभी मेरे को स्टोन की ज़रूरत होगा। फिलहाल यहाँ पर कितने हैं? ओके यार, इन लोगों ने काफ़ी अच्छे से स्टोन को तो माइन करके रखे हैं। वैसे मैं यहाँ पर एक चेस्ट को बना देता हूँ, क्या ना स्टोन्स वगैरह मैं कलेक्ट कर कर यहाँ पर रख सकता हूँ। चलो यहाँ पर मेरे पास जो भी सामान है ना वो सारे यहाँ पर रख देता हूँ। और वुड भी इन लोगों ने काफ़ी अच्छे से ही माइन किया है। वैसे ज़्यादा नहीं, टाइम लगेगा, जल्दी जल्दी माइन नहीं कर पाएंगे। तो अभी तो मैं एक और पल को भी रख सकता हूँ, लेकिन मेरे पास उतने कुछ खास पल्स नहीं है, इससे ही रख देते हैं। मेरे को क्या ना और हिरन को कैप्चर करना पड़ेगा और साथ में स्टॉम बेड को भी कैप्चर करना पड़ेगा। वैसे टॉम बेड मिलना तो काफी मुश्किल है, हिरन शायद हमें मिल सकता है। मैं हिरन को कैप्चर करने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर तो एक और कबूतर घूम रहा है, वैसे इस कबूतर को छोड़ दो, इसे बाद में कैप्चर करते हैं। अभी क्या ना मेरे पास कबूतर अच्छे खासे है। यहाँ पर एक डंजन भी है। फिलहाल सबसे पहले ये फास्ट ट्रैवल पॉइंट को अनलॉक कर देते हैं। यार इसके अंदर चलते हैं क्या इसे मारने के लिए? मेरे हिसाब से और थोड़ा सा हमें पल्स को कैप्चर करनी चाहिए। वैसे मैं शायद इसे मार सकता हूँ, लेकिन ठीक है बाद में उसे ये करेंगे। फिलहाल तो मेरे को जितना हो सकता ना उतना हिरन्स चाहिए। I think अभी मैं ये इन सिंडिकेट लोगों के पास पहुंच चुका हूँ। इसके अंदर क्या है? अच्छा इसके अंदर नॉक्स है भाई। वैसे मेरे को नहीं लगता ये नॉक्स इतना ज्यादा पावरफुल होगा। खैर अभी ठीक है, आ ही गए तो इसे कैप्चर कर ही लेते हैं। जल्दी से मार दो भाई इनको, इस सिंडिकेट वाले कुछ ज्यादा ही उड़ते हैं। मैं तो साइड में आ जाता हूँ यार। मेलपा का क्या कर रहे हो यार, एक काम करते इसे निकालते हैं, कबूतर ही ज्यादा अच्छे से मारेगा इनको। ओ भाई सब, अबे यार इनको तो मैंने कम आका था भाई। यार उसके पास तो राइफल था यार, मेरे को तो वो गाना याद आ गया। आप कमेंट कर कर बता देना। <laughs> फिलहाल तो मैं इसे निकाल देता हूँ। ओके चलो भाई, इस नॉक्स को तो मैंने छुड़ा दिया। यार वैसे मैंने जब हार्डकोर मोड में इस नॉक्स को कैप्चर किया ना तब ये बहुत ज़्यादा पावरफुल था। फिलहाल ये तो मेरे को ऐसे ही मिल गया। वैसे इन लोगों ने पकड़ के रखा तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये उतना ज़्यादा पावरफुल वाला नहीं रहेगा, क्योंकि अगर इन्हीं लोगों ने पकड़ लिया तो मेरे हिसाब से ये उतना पावरफुल तो होगा ही नहीं। फिलहाल अभी मेरे को कुछ हिरन्स को कैप्चर करना, अभी मेरे को पता नहीं मैं कहाँ पे चला जा रहा हूँ। ओके चलो काफ़ी अच्छा हुआ। फिलहाल तो मैं कैसल के पास पहुंच चुका हूँ। मतलब ये पूरी तरीके से कैसल तो कह नहीं सकते, वो टूटा हुआ कैसल तो कह ही सकते हैं। यहाँ पर तो हमें बहुत सारे ये टैंगी मिल जाएंगे। यार इसको तो मैंने बेकार में मार दिया था यार। चलो ये वाली अटैक करते हैं। अरे स्टैमिना नहीं है, रुको तेरे को देता हूँ। लूपी वाली अटैक करते हैं। एयर कैनन I think ये मर जाएगा मेरे हिसाब से, कैप्चर हो सकती है, नहीं तो इसको बो से मारेंगे मेरे हिसाब से। नहीं चलो कैप्चर हो गया, बहुत बढ़िया। I think okay यार मैंने बेकार में इनसे फाइट कर रहा हूँ यार, मैं वैसे फाइट करना भी नहीं चाहता हूँ। ओ मर गया यार ये तो, इसका दोस्त देख रहा। चलो तो कैप्चर हो जा। ओके चलो कैप्चर भी हो गया। वैसे इन पल्स को कैप्चर करूंगा ना तभी मेरे लेवल्स भी जल्दी इंक्रीज होंगे। अभी तो मैंने इस फास्ट ट्रैवल पॉइंट को भी अनलॉक कर दिया। I think अभी मैं एक और पल को कैप्चर करूंगा तो मेरे लेवल्स इंक्रीज हो जाएंगे, मतलब लेवल लेवल हो जाएंगे। यार मेरे को ना वो हिरन तो नहीं मिली यार, मैं जिसके लिए आया था इतना दूर आ गया, वो हिरन मेरे को यहाँ पर मिली ही नहीं। ऐसे फिलहाल मेरे को ये मिल रहा है, एक काम करता हूँ इन्हें कैप्चर कर लेता हूँ, ये भी काम आ जाएंगे। इनको मारने से क्या ना मेरे को पल फ्रूट्स में मिल जाएंगे एक तरीके से। चलो I think एक तो कैप्चर हो गया, बहुत बढ़िया, मेरे लेवल्स भी 11 हो गए। यार वो फ्रॉग है क्या? हाँ वो फ्रॉग ही है। चलो अभी उन्हें भी कैप्चर कर ही लेते हैं।
एक को डैमेज लग गया। ओके ये भी सेम अटैक्स कर रहे भाई, जंपिंग दपंग कर रहे हैं ये लोग तो। वैसे तीन लोग हैं मेरे हिसाब से, इनको कैप्चर कर लेते हैं। ओ यार ये लोग भी सेम अटैक कर रहे हैं। I think इतना काफी है ये कैप्चर। अरे यार पानी की वजह से मेरे अटैक्स नहीं जा रहे। चलो ओके इतना काफी है, एक तो कैप्चर हो गया, अभी दूसरा भी कैप्चर हो जाएगा, उसे जाने देते हैं। दो को तो कैप्चर, अरे यार क्या हो गया तेरे को। ओके बहुत बढ़िया, इसे भी मैंने कैप्चर कर लिया, दो फ्रॉक्स को कैप्चर कर लिया। अगर मैं इसी तरीके से करता रहूंगा ना तो मेरे लेवल जल्दी से इलेवन हो जाएंगे। मैं अपना स्टैमिना इंक्रीज कर लेता हूँ, स्टैमिना बहुत कम हो चुकी है और मेरा आर्मर भी टूट चुकी है। वैसे भी मैं ये सोच रहा हूँ ये वाला आर्मर्स बना देते। एक मिनट यार, मैं ये वाले पिकेक्स को तो अनलॉक कर सकता हूँ, इसे अनलॉक कर देते, और हाई क्वालिटी वर्क बेंच को भी अनलॉक कर सकता हूँ, लेकिन अभी मेरे को इंगट्स भी चाहिए होंगे यार। वैसे ना मेरे को उस रसोर को कैप्चर कर लेना चाहिए था यार, उस रसोर को कैप्चर कर लेता ना तो ज्यादा अच्छा होता। वो रसोर वैसे भी मेरे को वहां पर मिल जाएगा। I think उस कुत्ते को भी मेरे को कैप्चर करनी चाहिए यार, मैं भूल ही गया उस कुत्ते को। तो वो कुत्ते तो और भी ज्यादा फास्ट है ना। सबसे पहले तो मेरे को उस कुत्ते के पास ही जाना चाहिए था। खैर अभी मैं उस कुत्ते के पास जाऊंगा और वो कुत्ता और उस रसोर को, उन दोनों को कैप्चर करेंगे। वो दोनों काफी यूजफुल पल्स हैं। अभी सबसे पहले तो इसे अनलॉक कर देते हैं। ओके यहाँ पर कुछ सिंडिकेट वाले भी है, इनसे कोई मतलब तो है नहीं। अरे यार यहाँ पर कोई मीटियोर गिरने वाली है मेरे हिसाब से, तो वो पावरफुल वाले पल्स होंगे ना। फिर ठीक है देखते हैं कहाँ पर गिरी है। I think कहीं पर पानी पर ही गिरी है। I think इसके ऊपर गिरी है यार, लेकिन मैं ऊपर कैसे जाऊंगा मेरे को पता नहीं। वो पावरफुल वाले पल्स भी हो सकते हैं, वहां पर जाऊंगा तो बेकार में मर जाऊंगा मैं। लेकिन इसके ऊपर मैं कैसे जाऊंगा, एक बार मैं जाकर तो देखने ही वाला हूँ। ओके यहाँ पर तो ये मसुंडा है भाई, अगर मैं यहाँ पर गया ना तो बहुत भयंकर तरीके से मरूंगा। और ये जो मीटियोर है ना यहाँ पर ही गिरी है, और वो भी है यहाँ पर ही गिरी है ना। ओके या कुछ अ-, अबे यार क्या हो क्या रहा है यहाँ पर, ये क्या है यार? यहाँ पर तो मसुंडा बॉस भी है। अरे भाई इतने सारे मसुंडा, वो लोग मेरे को क्या हो रहा है वो? अबे यार ये, ये क्या है भाई, ये मसुंडा सारे मेरे पीछे पड़ गए यार, भागो यहाँ से भागो भाई। वो चार हजार का मसुंडा मैंने पहली बार देखा यार। वहां पर पता है कुछ अंडे आ चुके हैं यार। मैं एक काम करता हूँ जल्दी से चलते हैं यहाँ से, भागो यार, बचना है मरना है, मरना है क्या तेरे को भाई साहब। वो लोग इतना दूर कैसे अटैक कर रहे हैं। जल्दी से फास्ट ट्रेवल पॉइंट के पास चलते हैं और यहाँ से जल्दी से पहली फुर्सत में निकल जाते हैं यार। लेकिन मैं पहली बार देख रहा हूँ, अगर मैं सच में बोलूं मैंने अभी तक मसुंडा को बॉस नहीं देखा था। मसुंडा नॉर्मली होते हैं लेकिन उतने सारे तो मैंने पहली बार देखा था यार। चलो इसको गेट कर देते हैं, कभी कभी इससे अच्छा सामान मिल जाता है। क्या है कुछ ओके, मेरे को कुछ डॉग कॉइन्स मिल गए और साथ में पर्लिंग फ्रेगमेंट्स भी मिले यार। ये मेमोरिस्ट है, कभी कभी क्या है ना इस मेमोरिस्ट को अगर किसी से फाइट करवाएंगे ना तो, तो चांसेस रहते हैं हम इसे कैप्चर कर सकते हैं। खैर ठीक है, यहाँ पर मेरे को हिरन तो मिल गया फाइनली यार। इस हिरन को देखने से तो मेरे को बहुत खुशी हो रही है। चार पांच बार शायद इसको मैंने मार दिया था, कैप्चर ही नहीं कर पाया। वैसे मेरे पास इस बार ज्यादा पल्स स्पीयर्स नहीं है, आठ ही है।
I think काफ़ी ऑलमोस्ट लो हो चुका है। अभी ये मेरे को अटैक करेगा थोड़ा सा। चलो पल्स फिर देखते, कैप्चर हो जाएगा शायद। ओके चलो बढ़िया, कम से कम ये हिरन तो मैंने कैप्चर कर ही लिया। वैसे ये हिरन क्या ना वुड माइन करता है तो काफ़ी बढ़िया है। इसको बेस में रखेंगे तो हमें काफ़ी वुड मिल जाएगा यार। लेकिन मेरे को और भी कुछ पल्स चाहिए, वो कुत्ता चाहिए, मेलपा का है, इसे कैप्चर कर ले क्या। यार इसे छोड़ो, अभी फिलहाल रात होने वाली है। यार यहाँ पर ना कैटरस भी है, वैसे उसे हम कैप्चर नहीं कर सकते, हमको ना इस डायरेक्शन से यहाँ पर जाना पड़ेगा, तब जाकर हमें वो कुत्ता मिल जाएगा। फिर शायद मैं अपने बेस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ। चलो बढ़िया, इसको भी मैंने अपग्रेड कर दिया, ये तो काफी अच्छा हो गया। एक काम करता हूँ, मैं उस हिरन को निकाल कर इससे रख देता हूँ। चलो बहुत बढ़िया, मैंने दो हिरन्स को भी रख दिया। तो आज तो मैंने काफी सारे पल्स को भी कैप्चर कर लिया, दो नाइट विंग कैप्चर कर लिया, मेलपाका को भी, ये शीप्स को भी मैंने कैप्चर कर लिया, इनको भी मैंने दो कैप्चर किया, और तो ये फ्रॉक को भी कैप्चर कर लिया। तो काफी अच्छे से मैंने कैप्चर कर लिया। चिल्लेट को भी मैंने मार दिया, हिरन्स भी दो हो चुके हैं। बस अगर टॉमबेट भी अगर एक और कैप्चर कर लेता ना तो काफी अच्छा होता। वैसे अगर मैं आज की रात रुकूंगा ना तो शायद मेरे को टॉमबेट मिल सकता है। वैसे मैं ये सोच रहा हूँ आज का जो एपिसोड यहाँ पर एंड करते हैं। अगले वीडियो में मैं काफी सारे टॉमबेट्स को भी कैप्चर करूंगा और साथ में उस टॉर्टोइस को भी कैप्चर करेंगे। उसका माइनिंग तो 3 होती है, वो तो और भी जल्दी जल्दी हमें स्टोन्स माइन कर कर दे देगा। फिर मेरे हिसाब से मेरे को बेस भी शिफ्ट करना पड़ेगा, जहाँ पर वोर ज्यादा मिलता है वहां पर मेरे को जाना पड़ सकता है। तो काफी सारी चीजें करने पड़ेंगे अगले एपिसोड में। वैसे कमेंट कर कर मेरे को बताना कि आप लोगों को ये कैसा लगा, और आप इस सीरीज को कंटिन्यू देखना चाहते हो तो कमेंट कर कर मेरे को बता देना। तो आज का वीडियो यहीं पर ही खत्म करते हैं। तो अगर पसंद आए तो लाइक और साथ में सब्सक्राइब करना भूलना मत।